आज मैं लाई हूँ आपके लिए सिर्फ पाँच से दस मिनट में घी निकालने का तरीका, वो भी डायरेक्ट मलाई से। तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है वीडियो। तो ये घी निकालने का आसान तरीका आज से पहले आपने कभी देखा नहीं होगा किसी भी यूट्यूब चैनल पर। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो यहाँ पे देखिए 10 दिन की मलाई मैंने इकट्ठा करके रखी थी डीप फ्रीज़र में। जहाँ पे आप सब्जियाँ रखते हैं वहाँ पे आपको नहीं रखना है, जहाँ पे हम आइस जमाते हैं वहाँ पे आपको रखना है। जब भी आपको ये घी बनाना है तो डीप फ्रीजर से निकाल के पाँच से छः घंटे के लिए आपको ऐसे ही रख देना है काउंटर टॉप पे, ताकि अच्छी तरीके से लूज़ हो जाए घी बनाने के लिए। तो चलिए देखते हैं हम आगे का प्रोसेस, इसे क्या करना है। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है, आप कोई भी स्टील का भी ले सकते हो। उसमें आपको ये ट्रांसफ़र कर देनी है सारी ही मलाई। अगर आपके पास ज़्यादा मलाई हो तो उससे भी आप बना सकते हो। और यहाँ पे देखिए सिर्फ एक चम्मच से या कोई भी जो आपके पास बीटर हो उससे आपको आसानी से इसे चलाते रहना है, ऐसे ही आपको घुमाते रहना है। इसे ज़्यादा देर के लिए आपको नहीं करना है, सिर्फ आपको दो से तीन मिनट के लिए ही आपको करना है। तो ये देखिए आप एक फोक से भी आप कर सकते हो, एक चम्मच से या कोई भी बीटर से भी आप इसे अच्छी तरह से बीट कर सकते हो। ये देखिए मैंने एक बीटर ले लिया था, इसे भी आपको ऐसे चलाते रहना है। देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा सा मक्खन यहाँ पे निकलने लगा है, गाढ़ा हो चुका है। इसे चेक करने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए यहाँ पे पानी पे मैंने इसे डाला तो ये थोड़ा सा ऊपर तैरने लगा, इसका मतलब है कि ये तैयार हो चुका है। आपको ठंडे पानी का ही यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा चिल वाटर का यूज़ करना है यहाँ पर। तो ये देखिए बन चुका है। इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, ठंडा पानी, ताकि जो भी इसमें थोड़ा सा दूध वगैरह हो वो अलग निकल जाए और यहाँ पे हमें सिर्फ मक्खन मिल जाए। तो ये देखिए यहाँ पे आप देख सके थोड़ा थोड़ा वाइट वाइट इससे अंदर से निकलने लगा है। वो है दूध जो मलाई के साथ हम निकालते हैं, तो दूध भी आ जाता है इसमें। तो दूध यहाँ पे सेपरेट हो जाता है और मक्खन हमें यहाँ पे मिल जाता है। तो देखिए मैं थोड़ा सा और पानी ऐड करूँगी। यहाँ पे आपको ठंडा पानी ही यूज़ करना है। तो इससे हमें पूरा मक्खन मिल जाएगा और यहाँ पे दूध जो थोड़ा बहुत है वो अच्छी तरीके से निकल जाएगा। तो देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पे हमारा मक्खन अलग हो चुका है और यहाँ पे मिल्क सेपरेट हो चुका है। आप चाहे तो इस मक्खन को ऐसे ही ब्रेड पे लगा के भी खा सकते हो, पराठे के साथ भी आप खा सकते हो। पर मैं यहाँ पे घी बनाने वाली हूँ तो मैं घी का प्रोसेस आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये देखिए अलग हो चुका है यहाँ पे मक्खन और दूध अलग हो चुका है। इसे मैं डाल दूंगी पानी में, जो मैंने ठंडा पानी लिया था यहाँ पे।
उसमें मैं ऐड कर लूँगी छोटे छोटे बॉल्स बना के। तो देखिए यहाँ पे ठंडे पानी में मैं ऐड कर दूँगी छोटे छोटे बॉल्स बना के। जब ये ठंडे पानी में जाएगा तो अच्छी तरीके से हम धो सकेंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा जो इसमें दूध होता है वो धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो हमारा घी ऐसे ही ख़राब हो जाएगा दूध होने की वजह से। तो हमें बिल्कुल भी यहाँ पे मक्खन हमें चाहिए, दूध बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए सारा ही मैं मक्खन इसमें सेपरेट कर लेती हूँ। ये जो थोड़ा सा दूध बचा है उससे आप रोटी वगैरह बना सकते हो, गूंदने के काम में ले सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मक्खन हमने सेपरेट कर लिया है। मक्खन को भी अच्छी तरीके से हम धो लेंगे पानी से। तो देखिए फिर ऐसे ही धो धो के आपको एक कढ़ाई में ऐड करना है, जिसमें भी आपको बनाना है घी। तो ये देखिए अच्छी तरीके से आपको वॉश कर लेना है, बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए उसमें। ऐसे ही हाथों से आपको ये करते हुए उसके राउंड बना लेने हैं। तो चलिए सारे ही मक्खन को मैं ऐसे ही राउंड बना के एक कढ़ाई में डाल दूँगी। तो इससे ज़्यादा इजी प्रोसेस आज तक आपने नहीं देखा होगा घी बनाने का घर में ही। जब भी आप दूध को उबालते हो, मलाई को इकट्ठे करते रहना है और उसे डीप फ्रीज़र में रख के आपको जब भी घी बनाना है आप बना सकते हो। मेरी वाली ये वाली वीडियो देख के। और इससे हमें शुद्ध घी घर में ही मिल जाएगा। जो आजकल मिलावट होते हैं घी में वो भी बिल्कुल नहीं होगी। आप चाहे तो ऐसा तरीका दही के ऊपर से आप मलाई निकाल के भी कर सकते हो, वो भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है घी और बिल्कुल भी ना मिलावट वाला घी हमें मिल जाएगा। ये देखिए मक्खन हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए इसे हम रख देते हैं गैस स्टोव पर। तो देखिए यहाँ पे गैस स्टोव की फ्लेम बहुत ज़्यादा सिम होनी चाहिए, बिल्कुल भी हाई नहीं होनी चाहिए, नहीं तो घी पूरा जल जाएगा। ये बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा डेलिकेटेड प्रोसेस है, तो इसे आपको स्लो फ्लेम पे ही करना है, लगातार चलाते हुए आपको करना है। तो चलिए यहाँ पे हम मलाई को पहले पिघला लेते हैं, फिर धीरे धीरे करके ये घी बनता रहेगा। इसे आपको चलाते रहना है, बिल्कुल भी स्टॉप नहीं करना है। तो चलिए ऐसे ही हम बना लेते हैं। तो ये देखिए पूरा यहाँ पे मलाई जो हमारा मक्खन है पिघल चुका है, तो इसी से हमारा घी बनेगा। तो ये देखिए फ्रेंड ऐसे ही आपको चलाते रहना है, बिल्कुल भी यहाँ पे हाथों को नहीं रोकना है। तो ये देखिए ये बहुत आसान तरीका है घी बनाने का। आपने देखे होंगे बहुत सारे वीडियो, इसमें बहुत सारे लंबा लंबा टाइम लेते हैं घी बनाने में, तो मैंने बहुत आसान तरीके से आपको बताया है। तो प्लीज़ video ko Pura देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर थोड़ा भी पसंद आए तो ज़रूर आप शेयर कीजिए। तो ये देखिए घी यहाँ पे निकलने लगा है, आपको नज़र आ रहा होगा घी यहाँ पे साइड से किनारे छोड़ने लगा है। तो ऐसे ही आपको लगातार पकाते रहना है। जब इसमें थोड़े थोड़े से पार्टिकल हो जाए, थोड़े लाइट ब्राउन, तभी आपको गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। आगे मैं बताऊंगी आपको। ये देखिए घी यहाँ पे हमारा पूरा नज़र आने लगा है।
जो अंदर के थोड़े से पार्टिकल होते हैं वाइट वाले, पूरी तरीके से जल जाएगी और हमें प्योर यहाँ पे घी मिल जाएगा। तो आपको ये लगातार चलाते रहना है क्योंकि घी का जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा हाई होता है तो इसे लगातार हमें चलाते रहना है। ये देखिए अंदर का जो है ब्राउन हो चुका है तो इसे हमें फ्लेम को यहाँ पे बंद कर देनी है। फिर भी बहुत ज़्यादा इसमें झाग निकलती रहेगी तो हमें लगातार इसे चलाते रहना है। तो ये देख सकते हो फ्रेंड थोड़े थोड़े अंदर मुझे ब्राउन पार्टिकल नज़र आने लगे तो मैंने गैस की फ्लेम यहाँ पे ऑफ कर दी है और इसे मैं लगातार चलाती रहूँगी क्योंकि बबल्स यहाँ पे ऐसे ही रहेंगे। घी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है, नहीं तो घी हमारा पूरा जल जाएगा। देखिए ये वाले स्टेज पे ही आपको बंद कर देनी है गैस की फ्लेम, तो अपने आप में ही ये पकते रहेगा। तो ये देख सकते हो फ्रेंड कितना ब्राउन हो चुका है। यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम भी ऑफ कर रखी है। तो ये बातों का आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, नहीं तो क्या होगा, घी में से स्मेल आने लगेगी और जल जाएगा घी। तो यहाँ पे आपको लगातार चलाते रहना है तब तक कि ये घी पूरी तरीके से शांत ना हो जाए। तो ये देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पे घी हमारा सेपरेट हो चुका है। जो यहाँ पे ऊपर से थोड़ा थोड़ा आपको जो आपको थोड़ा थोड़ा झाग नज़र आ रही है वो अपने आप ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए इसे हम छान लेते हैं। इसे आपको बारीक वाली छन्नी से ही छानना है ताकि पूरा हमें घी इसमें मिल सके, कोई भी पार्टिकल ना हो, क्योंकि घी हमें लंबे समय तक स्टोर करना होता है। अगर अंदर कोई भी पार्टिकल चला जाता है तो घी हमारा जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इन सब चीज़ों को हमें ध्यान रखना होता है। और घी को रखने के लिए एक अच्छी सी बॉटल में ही आप इसे स्टोर करके रखें और इसमें गीला पानी या गीले हाथ का यूज़ ना करें। अगर ये वीडियो थोड़ी भी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं हम ऐसे ही अगले वीडियो में।